हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बीपीएससी प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2023 के लिए EDU TERIA बुक से प्रैक्टिस सेट नंबर तीन देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता में जुते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कालीबंगा से। अगला प्रश्न है, अशोक द्वारा कलिंग का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? अशोक द्वारा कलिंग युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अगला प्रश्न है, मौर्य काल में चारागाह के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा विविधता अध्यक्ष कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है गुप्त काल में पुग किसे कहा जाता है? तो गुप्त काल में पुग जो है किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा न्यायालय को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना हर्षवर्धन से संबंधित नहीं है? कौन सी रचना हर्षवर्धन से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा काव्य दर्शन। ठीक है, अगला प्रश्न है, मंदसौर अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो मंदसौर अभिलेख का संबंध जो है किस शासक से है? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अशोक वर्मन से। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है मोहम्मद गौरी को भारत में पहली बार किसने पराजित किया था? तो मोहम्मद गौरी को भारत में पहली बार किसने पराजित किया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा भीम द्वितीय। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत में विद्रोहियों के प्रति दुर्बल नीति किस शासक ने अपनाई थी? तो किस शासक ने अपनाई थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों के नगद वेतन देने की प्रथा का आरंभ किया था? तो किस सुल्तान ने जो है सैनिकों को नगद वेतन देने की प्रथा का आरंभ किया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न है, अद्वैत मत, अद्वैतवाद मत को प्रतिपादक कौन थे? तो कौन थे? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा शंकराचार्य। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने न्याय की प्रसिद्ध जंजीर लगवाई थी? किस मुगल बादशाह ने जो है न्याय की प्रसिद्ध जंजीर लगवाई थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जहांगीर। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसने दारा शिकोह को लघु अकबर कहा था? तो किसने जो है दारा शिकोह को लघु अकबर कहा था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा लेनपुल ने। अगला प्रश्न, किस गुरु ने सिखों के एक सैनिक संप्रदाय को रूप में परिवर्तित किया था? तो किस सिख गुरु ने किया था? गुरु हरगोविंद ने। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गुरु हरगोविंद। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है, विजयनगर के किस शासक के काल में अब्दुल रजाक ने विजयनगर की यात्रा की थी? तो किस शासक के काल में की थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा देवराय द्वितीय शासनकाल में। अगला प्रश्न, वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1760 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, अहमद शाह अब्दाली के भारत पर प्रथम आक्रमण के समय मुगल बादशाह कौन था? तो कौन था उस समय भारत के प्रथम आक्रमण के समय मुगल बादशाह कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मोहम्मद शाह। अगला प्रश्न है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा सत्रह सौ सत्तावन में। किसका किसके बीच हुआ था? तो सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, फिरोज फिरोजा सॉरी फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अहमद उल्ला ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस इतिहासकार ने बंगाल के सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से लेकर सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी के मध्य कालखंड को डाकू राज की संज्ञा दी थी? तो किस इतिहासकार ने दी थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा के के एम पनिकर। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी थी? इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी थी? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रमेश चंद्र दत्त ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस अधिनियम के माध्यम से भारत की शिक्षा पर एक लाख रुपये खर्च करने का प्रावधान किया गया है? तो किस अधिनियम के माध्यम से किया गया है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह सौ तेरह के अधिनियम के माध्यम से। अगला प्रश्न है, आत्मीय सभा का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो आत्मीय सभा का गठन जो है किसके द्वारा किया गया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सर सैयद अहमद खान थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, पागलपंथी विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? पागलपंथी विद्रोह जो है किसके नेतृत्व में हुआ था? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा करम शाह के नेतृत्व में। ठीक है, अगला प्रश्न है, सन अठारह सौ इक्यासी ईस्वी का प्रथम कारखाना अधिनियम किस वायसराय के काल में पारित हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड रिपन के समय हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है, गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका प्रवास के दौरान किस रचना का प्रकाशन किया था? तो किस रचना का प्रकाशन किया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इंडियन ओपिनियन का। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल द्वारा सर्वप्रथम प्रेस पर सेंसरशिप लागू किया था? तो किस गवर्नर जनरल द्वारा जो है सर्वप्रथम प्रेस पर सेंसरशिप लागू किया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा लॉर्ड वेलेजली। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? तो मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का जो है प्रयास कब किया गया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1908 में। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो किसने दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सैयद हैदर रजा ने। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, किस उदारवादी नेता ने दी ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? तो the grand grand old man के नाम से जो है किस उदारवादी नेता जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दादा भाई नौरोजी ने। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी घटना सबसे बाद में घटित हुई थी? तो असहयोग आंदोलन जो है कब हुई थी? तो 1920 में। स्वराज पार्टी की गठन जो है 1923 में हुआ था। खेड़ा आंदोलन 1918 में हुआ था। चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था। तो कौन सी घटना जो है सबसे बाद में घटित हुई थी? तो 1923 में स्वराज पार्टी का गठन। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में निम्न में से किसने सर की उपाधि को त्याग दिया था? तो सर की उपाधि को त्याग दिया था, किसने त्याग दिया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। महात्मा गांधी ने कौन सी उपाधि जो है त्याग दिया था? तो कैसर ए हिंद का उपाधि जो है त्याग दिया था, कैसर ए हिंद का। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन था? तो महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन था? असहयोग आंदोलन। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा था? तो किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा था? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा लॉर्ड इरविन के सुझाव पर। अगला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? तो द्वितीय विश्व युद्ध जो है कब शुरू हुआ था? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस में। प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो प्रथम विश्व युद्ध जो है कब आरंभ हुआ था? 1914 में। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी युग में सुमेलित नहीं है? लॉर्ड रिपन का घटनाक्रम से संबंधित दिया गया कॉमनिकल अवार्ड। तो दोस्तों ये जो है घटनाक्रम इससे संबंधित नहीं है। ठीक है, कॉमनिकल अवार्ड घटनाक्रम जो है संबंधित है लॉर्ड वेलिंगटन से संबंधित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जो सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन है, झंडा गीत निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखा गया था? तो झंडा गीत किसके द्वारा लिखा गया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा श्यामलाल प्रसाद के द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन डीएनए आधारित वैक्सीन है? तो कौन सी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन डीएनए आधारित वैक्सीन है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जायकोड डी। अगला प्रश्न है, कौन सा संगठन ऑपरेशन ग्रीन को क्रियान्वित करता है? तो कौन सा संगठन जो है ऑपरेशन ग्रीन को क्रियान्वित करता है? तो एन ए एफ ई डी। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित होता है? तो आर-, आर्थिक सर्वेक्षण जो है किसके द्वारा प्रकाशित होता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन हो, ए हो जाएगा वित्त मंत्रालय के द्वारा। अगला प्रश्न है, सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य किस आयु के बच्चों में शिक्षा के प्रोत्साहित करना है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा छः से चौदह वर्ष के बच्चों में। अगला प्रश्न है, वह उद्योग जो खनिजों का उपयोग कच्चे माल के तौर पर करते हैं क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा खनिज आधारित उद्योग कहलाते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कंद फसलों में से किसे गरीब का मित्र कहा जाता है? तो कंद फसलों में से जो है किसे गरीब का मित्र कहा जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आलू को कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ यानी सार्क का स्थापना कब हुआ था? तो सार्क का स्थापना जो है कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी में। सार्क की मुख्यालय कहाँ है? तो काठमांडू में है, काठमांडू में है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सी जो है सही सुमेलित नहीं है? ए ऑप्शन में दिया गया है मैकमोहन रेखा जो भारत एवं चीन के बीच है, तो ये सही है। मेनरहीम रेखा रूस एवं पोलैंड से, रूस एवं पोलैंड की रेखा है, तो ये सही है, ठीक है। हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी एवं पोलैंड से है, ये भी सही है। मैगी नॉट रेखा जो है फ्रांस और स्पेन में दिया गया है, ये गलत है। मैगी नॉट रेखा जो है किसके किसके बीच का रेखा है? तो दोस्तों ये फ्रांस और फ्रांस और जर्मनी के बीच है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तमिलनाडु। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कितने द्वीपों का नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा गया है? तो कितने द्वीपों का नाम जो है परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इक्कीस। अगला प्रश्न है, दुनिया की पहली तरल हाइड्रोजन संचालित नौका का नाम क्या है? तो दुनिया की पहली तरल हाइड्रोजन संचालित नौका का नाम क्या है, नाम बताना है। तो एम एफ हाइड्रा है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने अपने 12 वर्ष पुराने उपग्रह मेगाट्रॉपिक्स को किस महासागर में गिराया? तो किस महासागर में गिराया? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रशांत महासागर में गिराया। ठीक है, अगला प्रश्न है, सितविन सितविनी राबुका किस देश के नए प्रधानमंत्री बने? तो सितविनी राबुका जो है किस देश के नए प्रधानमंत्री बने? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फिजी की। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 के विजेता कौन है? ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 की विजेता कौन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा नोवाक जोकोविच है। नोवाक जोकोविच किस देश की है? तो सर्बिया देश की है। ठीक है, सर्बिया देश की, तो ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न, हाल ही में किस भारतीय संस्थान ने कृत्रिम हृदय तैयार करने में सफलता हासिल की है? तो किस भारतीय संस्थान ने जो है कृत्रिम हृदय तैयार करने में सफलता हासिल की है? तो आईआईटी कानपुर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा आईआईटी कानपुर ने। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, किस वर्ष तक भारत ऊर्जा स्वतंत्रता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो किस वर्ष तक रखा, किस वर्ष तक निर्धारित किया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, मृदु ऊतक का एक प्रकार है। तो मृदु ऊतक एक प्रकार का सरल ऊतक है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो निम्न कथनों पर विचार करना है। तो कथन एक में दिया गया है कि कवक में क्लोरोफिल का अभाव होता है। तो एक कथन सत्य कथन चुनना है। ठीक है, कौन सा कथन सही है? तो कथन जो है पहला सही है। ठीक है, बी में दिया गया है मशरूम ब्रोफाइटा के अंतर्गत आता है। तो ये मशरूम जो ब्रोफाइटा के अंतर्गत नहीं आता है, फंगस के अंतर्गत आता है। ठीक है, तीन कथन में दिया गया है शैवाल संवहनी पौधा है। तो दोस्तों शैवाल जो है संवहनी पौधा नहीं है, फर्न फर्न जो है संवहनी पौधा है, तो ये भी गलत है। चार में दिया गया है कि थैलोफाइटा वर्ग के पौधे का शरीर जड़, तना एवं पत्तियों में विभेदित नहीं रहता है, तो ये कथन सही है। ठीक है, तो एक और चार जो है सही कथन है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, संक्रमित पेयजल से फैलने वाला रोग है। तो संक्रमित पेयजल से फैलने वाला रोग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा हेपेटाइटिस। ठीक है, अगला प्रश्न है, दुधारू पशुओं का रोग एंथ्रेक्स होता है? तो किसके, किससे होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बैक्टीरिया से होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है रसा अंकुर पाया जाता है, तो रसा अंकुर जो है किसमें पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, छोटी आंत में पाया जाता है। अगला प्रश्न है अवायवीय श्वसन कोशिका के किस भाग में होता है? अवायवीय श्वसन कोशिका के किस भाग में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोशिका द्रव में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है जब फाइब्रोनोजिन प्लाज्मा से अलग हो जाता है तो फाइब्रोनोजिन हरित प्लाज्मा सॉरी फाइब्रोनोजिन रहित प्लाज्मा को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सीरम कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है एस्ट्रोजन स्रावित होता है, तो एस्ट्रोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अंडाशय के द्वारा स्रावित होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है नर युग्म तथा मादा युग्म के संयोग से बनता है, तो नर युग्म तथा मादा, मादा युग्म के संयोग से बनता है, क्या बनता है? तो शुक्राणु, अंडाणु, जायगोट, उपयुक्त में से सभी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जायगोट बनता है। ठीक है, अगला प्रश्न है मूल भौतिक राशियों की संख्या है, तो मूल भौतिक राशियों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सात है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन से कथन असत्य है? तो कौन से कथन असत्य है? तो ए ऑप्शन में दिया गया है दूरी में सॉरी दूरी में केवल परिमाण होता है, तो ये सही है क्योंकि दूरी क्या है? अदिश राशि है, और अदिश राशि किसको कहते हैं? जिसमें परिणाम जिसमें परिमाण होता है, दिशा नहीं होता है। ठीक है, तो दूरी क्या हो गया? अदिश राशि है और दूरी में केवल परिमाण होता है, तो ये सही है। विस्थापन अदिश राशि है, तो दोस्तों विस्थापन जो है अदिश राशि नहीं है, सदिश राशि है। ठीक है, क्योंकि विस्थापन में क्या होता है? परिमाण और दिशा दोनों होता है, और परिमाण और दिशा जो दोनों होता है उसको क्या कहते हैं? सदिश राशि कहते हैं। ठीक है, तो ये कथन गलत है। विस्थापन की दर को त्वरण कहते हैं, ये भी गलत है। विस्थापन की दर को जो है वेग कहते हैं। ठीक है, तो ये भी गलत है। तो ऑप्शन डी में दिया गया उपयुक्त सभी, तो दोस्तों ये ऑप्शन गलत दिया गया है। ऑप्शन बी और सी इसका जो है कथन असत्य है, ये कथन सत्य है। ठीक है, तो इसका बी और सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है यदि किसी वस्तु में बल लगाने से उसमें कोई त्वरण उत्पन्न नहीं होता है तो बल कहलाता है। तो बल क्या कहलाता है? तो संतुलित बल कहलाता है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है यदि कोई वस्तु किसी द्रव में डूब जाती है तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा? तो यदि कोई वस्तु किसी द्रव में डूब जाती है तो कौन सी कथन सत्य होगा? सत्य कथन बताना है। ठीक है, तो ऑप्शन ए में दिया गया है कि तैरने के बाद सिद्धांत सॉरी तैरने का सिद्धांत किसने दिया? आइंस्टीन ने दिया है। तो ये कथन जो है गलत है, आइंस्टीन ने नहीं दिया है, आर्किमिडीज ने दिया। ठीक है, बी में दिया गया वस्तु का भार उत्प्लावक बल के बराबर है, ये भी गलत है। वस्तु का भार उत्प्लावक बल से अधिक होता है, तो ये दोस्तों सही है, ठीक है। वस्तु का भार उत्प्लावक बल से अधिक होता है, इसी कारण कोई वस्तु जो है द्रव में डूब जाता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना तब संभव होती है जब प्रकाश जाता है। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना तब संभव होती है, यानी कब संभव होती है, जब प्रकाश जो है जाता है विरल माध्यम से सघन माध्यम, सघन माध्यम से विरल माध्यम, सघन से सघन, विरल से विरल में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सघन से विरल माध्यम में जाता है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वर्ण यानी रंग सबसे कम विचलित होता है, वह रंग कौन सा है? तो दोस्तों वह रंग जो है लाल रंग है, ठीक है। लाल रंग का जो है विचलन विचलित कम होता है और तरंगदैर्घ्य इसका क्या होता है, अधिक होता है। बैंगनी का तरंगदैर्घ्य क्या होता है, सबसे कम होता है और यह जो है विचलित सबसे अधिक होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, चालक की लंबाई बढ़ाने पर प्रतिरोध में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो चालक की लंबाई बढ़ाने पर प्रतिरोध में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बढ़ेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, बॉयल्स तथा चार्ल्स के नियम को सम्मिलित रूप क्या कहते हैं? तो सम्मिलित रूप क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा, गैसीय समीकरण कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, समुद्र के जल से नमक को किस विधि द्वारा निकाला जाता है? समुद्र के जल समुद्र के जल से नमक को किस विधि के द्वारा निकाला जाता है? तो वाष्पीकरण विधि द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक्वा रेजिया में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल का अनुपात क्या होता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी एच सी एल, नाइट्रिक अम्ल होता है H N O three, H N O three. तो दोनों का अनुपात बताना है क्या होता है, तो वन रेशियो तीन होता है, ठीक है, एक अनुपात तीन, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, विद्युत का सुचालक अधातु है। तो विद्युत का सुचालक अधातु जो है कौन सा होता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ग्रेफाइट होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, एक द्रव अधातु है, एक द्रव अधातु है तो ब्रोमीन जो है एक द्रव अधातु है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। पारा जो है एक द्रव धातु है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, पिच ब्लेंड निम्न में से किस धातु का अयस्क है? तो पिच ब्लेंड जो है किस धातु का अयस्क है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यूरेनियम का।
अगला प्रश्न है, रेडियो सक्रिय की खोज किसने किया था? तो दोस्तों रेडियो सक्रिय रेडियो सक्रियता की खोज जो है किसने किया था? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हेनरी बेकरल ने किया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस देश के संविधान से गृहीत किया गया है? यानी दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान जो है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो राज्यपाल को पद की शपथ जो है किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो किस किस संशोधन अधिनियम के द्वारा जो है पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करनी होती है? तो संघ लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट जो है किसको प्रस्तुत करनी होती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा राष्ट्रपति को। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई है? तो किस अधिनियम के द्वारा की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। अगला प्रश्न है, खाली स्थान यानी किसका मतलब है कि सर्वोच्च न्यायालय मामले और उसमें शामिल कानून मुद्दों पर पूर्ण विचार करेगा? तो किसका मतलब होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अपीलीय क्षेत्राधिकारी का मतलब है। ठीक है, अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का अंतिम व्यवस्थापक है। तो भारतीय संविधान का अंतिम व्यवस्थापक कौन होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, इस अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के समय उत्पादन के सभी कारक किसके स्वामित्व और नियंत्रण में रहते हैं? तो किसके जो है स्वामित्व और नियंत्रण में रहते हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा राज्य के। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, महालनोबिस मॉडल का संबंध किस पंचवर्षीय योजना के साथ जोड़ा गया है? तो महालनोबिस मॉडल का संबंध जो है किस पंचवर्षीय योजना के साथ जोड़ा गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना। ठीक है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब से कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ का इसका अवधिकाल रहा था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या किस राज्य में है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार बताना है कि भारत में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या किस राज्य में है? तो हिमाचल प्रदेश के। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की है, हिमाचल प्रदेश की। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है, बिहार बजट 2023-24 के अनुसार बिहार का विकास दर कितना रहने का अनुमान है? तो 2023-24 के अनुसार जो है बिहार का विकास दर कितना रहने का अनुमान है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पंद्रह पॉइंट टू फोर प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रति हेक्टेयर उत्पादन की दृष्टि से सबसे अधिक चावल का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो प्रति हेक्टेयर उत्पादन की दृष्टि से सबसे अधिक चावल का उत्पादन जो है किस राज्य में होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पंजाब राज्य में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि सूची वन के साथ सूची दो को मिलाइए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। जिम कार्बेट कहाँ है? तो दोस्तों जिम कार्बेट उत्तराखंड में है। ठीक है, बांध बांधवगढ़ जो है मध्य प्रदेश में है, दम्फा मिजोरम में है, रणथंभौर राजस्थान में। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन हो जाएगा पहला नंबर, फिर उसके बाद हो जाएगा चार, इसके बाद दो एक, तीन चार एक दो किस में है? तो तीन चार दो एक जो ऑप्शन सी में, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक वर्षा निम्न में से किन क्षेत्रों में होती है? तो सर्वाधिक वर्षा जो है किन क्षेत्रों में होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पश्चिम घाट, हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय में। ठीक है, अगला प्रश्न है रिंग ऑफ फायर से अभिप्राय है। तो रिंग ऑफ फायर से अभिप्राय है प्रशांत महासागर में भूकंप एवं ज्वालामुखी से प्रभावित क्षेत्र। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, भूमध्य रेखा कितने देशों से होकर गुजरती है? तो दोस्तों भूमध्य रेखा जो है कितने देशों से होकर गुजरती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तेरह देशों से होकर गुजरती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से निम्नलिखित जलधाराओं में से कौन सी ठंडी जलधारा है? तो कौन सी जो है ठंडी जलधारा है? तो फॉकलैंड जलधारा, लेब्राडोर जलधारा, बेंगुएला जलधारा, ये सभी दोस्तों ठंडी जलधारा है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इनमें से सभी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है? तो कौन सा देश जो है कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा इराक। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है निम्न में से किस जिला की सीमा रेखा की लंबाई पश्चिम बंगाल से सबसे कम स्पर्श करती है? तो किस जिला की सीमा रेखा की लंबाई जो है पश्चिम बंगाल से सबसे कम स्पर्श करती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पूर्णिया जिला। ठीक है, पूर्णिया जिला। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक पायराइट पाए जाते हैं? तो किस राज्य में सर्वाधिक पायराइट पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा बिहार राज्य। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात किस जिले का है? तो बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात किस जिले का है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा गोपालगंज जिला का, ठीक है। और बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो मुंगेर जिला है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग है। तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा राष्ट्रीय जलमार्ग एक, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है शून्य रेखा कहलाती है। तो शून्य रेखा जो कहलाती है तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच की रेखा को शून्य रेखा कहते हैं, यानी शून्य रेखा कहलाती है, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।